हे गाइस, जय हिंद। सो यहाँ पे आज की जो आपकी क्लास है मिक्स्ड क्वेश्चंस की क्लास होने वाली है और रिवीजन करवाने वाला हूँ आपको, तो बने रहिएगा सेशन में, आपको मज़ा आ जाएगी। और ये E-book आपको सामने दिख रही है, अगर आपके Entrance Exam के सिलेबस में reasoning, current affairs, mental aptitude, commercial maths, quantitative aptitude, quantitative reasoning या न्यूमेरिकल aptitude मेंशन है या कंप्यूटर मेंशन है, तो आपके लिए ये E-book हमारी रामबाण साबित हो सकती है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आप ले सकते हो। इस वीडियो के साथ साथ आपको जो है इस E-book के साथ साथ आपको दो मास्टर वीडियोस भी मिलेंगी जिसमें आपको चीज़ें समझाई जाएंगी कि किस तरीके से आपको, अ, क्वेश्चंस को करना है। हर एक क्वेश्चन का डिटेल्ड सॉल्यूशन आपको इस E-book के थ्रू ये जो मास्टर वीडियोस हैं उनमें आपको दिखा जाएगा। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में आपको दिया हुआ है लिंक वगैरह, तो आप वहाँ से चीज़ें देख सकते हो अगर आप देखना चाहो तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, in India planned economy is based on. पाँच सेकंड दूंगा, उसके बाद आंसर बताऊंगा। आपको भी अगर आपने हमारी क्लासेस की हैं, सेशन किए हैं, तो आप सही क्वेश्चन का आंसर फाइंड करने की कोशिश करिए, और अगर गलत होता है तो भाई सोच लीजिए कि आपके रिवीजन में कमी है और आपको पढ़ना है। तो सभी क्लासेस को रिवाइज करते रहिए, पढ़ते रहिए। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सोशलिस्ट सिस्टम आपका आंसर बनेगा। आगे बढ़ते हैं। मिक्स्ड इकोनॉमी मीन्स, ठीक है, मिक्स्ड इकोनॉमी का मतलब क्या होता है? तो option B private and public. बहुत इजी क्वेश्चन था, सभी लोगों का सही हुआ होगा। Who coined the term Hindu rate of growth for Indian economy? तो राइट आंसर आपका बनेगा राज कृष्णा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। In India agriculture income is calculated by, in India agriculture income is calculated by, options आपकी स्क्रीन पर हैं और इसमें से सही ऑप्शन की अगर हम बात करें तो आपका ऑप्शन ए आउटपुट मेथड यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A firm sells new shares of rupees hundred direct to individuals. This transactions will cause GNP to rise by thousand, no impact on gross national product. तो आपका सही आंसर भी आपको मैंने दिखा दिया। इसमें मैंने दो ही ऑप्शन रखे हैं जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो, और इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, कोई भी जीएनपी पे कुछ भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा इसका। Okay, moving on. GDP at factor cost is, तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शंस अवेलेबल हैं। जीडीपी अगर हमको निकालना है फैक्टर कॉस्ट पे तो उसका फॉर्मूला क्या होता है भाई, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है और पूछा जाएगा, CUET में भी पूछा गया था, ऑलरेडी हम यहाँ पे क्लासेस में करवा चुके हैं। करेक्ट आंसर की बात करें तो option A GDP minus indirect taxes plus subsidies.
याद रखिएगा जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट की बात कर रहा है तो क्या होगा, GDP minus indirect tax plus subsidies. Okay, moving on, next यहाँ पे देखें क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है per capita income is obtained by dividing national income by. तो अगर हमको पर कैपिटा इनकम निकालना है तो नेशनल इनकम को हम किससे डिवाइड करेंगे कि हमको पर कैपिटा इनकम मिल जाए। ऑल्दो यहाँ पे फॉर्मूला ही पूछा जा रहा है। करेक्ट आंसर की बात करें तो total population of the country यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर बनने वाला है। मज़ा आ रही हो तो सेशन को आप लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर करिएगा। Depreciation is equals to, again आपसे एक फॉर्मूला पूछा जा रहा है, डेप्रिसिएशन का फॉर्मूला क्या होता है। मुझे पता है कि थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होगा अगर आपने अच्छे से नहीं पढ़ा होगा चीज़ों को, बट कोई नहीं, चीज़ें हम यहीं पे सीखते हैं, आप भी यहीं पर सीखिए। सब हम ज़ीरो हैं, क्या हैं, ज़ीरो, लेकिन सीखता जाता है जो वो स्मार्ट बनता जाता है। आपको भी स्मार्ट बनना है, चीज़ें सीखते हुए चलना है। भाई नहीं समझ में आ रहा है या आपको फॉर्मूला नहीं याद हो रहा है, एक ही बात बोलूँगा, रिवाइज करो, बार बार रिवाइज करो, लिख लो अपनी जो भी आपकी नोटबुक है या जो भी आपका ए फोर साइज़ का पेपर आता है, आपके पास जो भी अवेलेबल है रफ कॉपी, बोर्ड की अभी आधी कॉपी बची होगी ना, उसी में लिख लो, लेकिन लिख लो और चीज़ों को रिवाइज करो भाई, देखो फिर कैसे नहीं याद रहेगा। चीज़ों को थोड़ा सा रिवाइज करना सीखो। डेप्रिसिएशन इज इक्वल्स टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, G N P minus N N P, G N P minus N N P. Okay, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है पूछ रहा है N N P is equals to, N N P is equals to क्या होता है, G D P minus depreciation, G D P plus net income, G N P minus net income या फिर G N P minus depreciation. तो अगर हम करेक्ट आंसर की बात करें, यहाँ पे option D G N P minus depreciation आपका क्या देता है, एन एन पी देता है, net national product. Okay, moving on, next question आपकी स्क्रीन पर है, national income is based on. तो ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर है। देखिए मेरे को मतलब फालतू बातें करना भी नहीं आता और मैं टाइम भी नहीं वेस्ट करना चाहता, ठीक है, इसलिए मैं आपको डायरेक्ट बस क्वेश्चन बता रहा हूँ, ऑप्शंस दिखा रहा हूँ और आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। आई होप सो ये, ये तरीका आपको पसंद आ रहा होगा, जिससे आपका भी टाइम ना वेस्ट हो और मेरा भी टाइम ना वेस्ट हो। मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट दे पाऊँ और आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट मिल पाए, जिससे आपके Entrance Exam में चीज़ें फंसे और आपको यहाँ पे पढ़ने को मिले, कुछ सीखने को मिले, ठीक है। तो जो बोर हो रहे हैं उनको मैं बस एक ही चीज़ बोलूँगा कि भाई बस वो एक लम्हा याद रखना कि वो जब आपका, अ, Entrance Exam क्लियर होगा, पेपर अच्छा होगा और फाइनल जब आपकी लिस्ट आएगी तो उसमें आपका नाम होगा, तो वो लम्हा बस याद करो और उसी को मोटिवेशन मान के बस पढ़ते रहो अच्छे से, ठीक है। इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर बनने वाला है। आगे बढ़ते हैं।
जीएनपी क्या होता है तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक छोटी सी डेफिनेशन भी मैंने बता रखी है। ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट जीएनपी का फुल फॉर्म है, फुल फॉर्म भी याद रखिएगा। The total value of the output goods and services produced and income refused, received in a year by a domestic residents of a country put together. मतलब एक एरिया के अंदर, ठीक है, सपोज आपका जो भी कॉलोनी है उस कॉलोनी के अंदर, ठीक है, the total value of the output goods and services produce, उस कॉलोनी के अंदर जितना भी माल और जितनी भी सर्विसेज जो प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होती हैं या जो वो बाहर प्रोवाइड करता है और इनकम जो उसको आती है उस पर्टिकुलर आपकी कॉलोनी को एक साल में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डोमेस्टिक रेसिडेंट्स की बात कर रहे हैं तो लोकल वहाँ पे जो आपकी कॉलोनी के रेसिडेंट्स हैं उनसे उसी का अगर हम पूरा सम करें तो यहाँ पे कंट्री, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट दे देगा। और यही अब हम कॉलोनी से अगर और ब्रॉड वे में देखें तो पूरी कंट्री का हम इसको ऐसे देख सकते हैं कि पूरी कंट्री में एक साल में जितना भी गुड्स माल बना, प्रोड्यूस किया गया, सर्विसेज प्रोवाइड की गई और जितना भी उसको इनकम रिसीव हुई, इन सब का सम अगर हम करेंगे तो that is your gross national product. Got that? Moving on, next यहाँ पे देखते हैं national income estimates in India are prepared by. Correct answer की बात करें तो यहाँ पे आपका option C central statistical organisation correct answer बनेगा। आगे हम बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Main source of national income in India is, तो याद रखिएगा मेन सोर्स ऑफ अगर यहाँ पे नेशनल इनकम की बात करें तो वो है आपका सर्विस सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर मत टिक करना, ठीक है। और मैक्सिमम बच्चा जिसने पढ़ा नहीं है भाई एक बार भी, मैं तो कह रहा हूँ पढ़ने के बाद भी बच्चा गलत करके आएगा, तो याद रखना भाई सर्विस सेक्टर है, एग्रीकल्चर सेक्टर टिक करके मत आना। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो आपसे पूछ रहा है, अरे भाई कहाँ चला गया, आगे बढ़। Sectors are classified into public and private on the basis of employment, employees, ownership of enterprises या फिर ऑल। सेक्टर जो है वो पब्लिक है या प्राइवेट है कैसे पता चलता है भाई? ओनरशिप से पता चलता है। एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के पास अगर ओनरशिप है तो वो प्राइवेट हो सकता है, गवर्नमेंट के पास ओनरशिप है तो वो पब्लिक होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं। Base year for computation of national income in India is, national income जोड़ने के लिए अगर हम बेस ईयर की बात करें तो वो क्या है? तो बेस ईयर आपका क्या है? 1993 से 1994 का जो है ये बेस ईयर माना जाता है, ठीक है। आगे हम बात करें who wrote the theory of economic drain of India during British rule, मतलब ये बुक है, ये किसने लिखी है? बुक का नाम क्या है? The theory of economic drain of India.
करेक्ट आंसर इसमें हम देखें तो आपका ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी ने जो है ये इस बुक को लिखा है, याद रखिएगा, एक इंपॉर्टेंट बुक होने वाली है इकोनॉमिक्स के सेक्शन में। आगे हम बात करें प्राइमरी सेक्टर क्या होता है। प्राइमरी सेक्टर भाई देखिए तीन टाइप के सेक्टर होते हैं, मैं आपको तीनों ही दिखा देता हूँ, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी। प्राइमरी में क्या होता है, जैसे खदान है, खदान से जैसे सोना है सपोज, तो सोने का क्या होता है, वहाँ पे जो इनकी खदान होती है सोने की, वहाँ से एक सोना निकाला जाता है, वो इम्प्योर होता है ना, तो वो जो खदान से निकाला गया, माइनिंग की गई, that is your primary sector. वहाँ पे भी लोग काम करते हैं, मजदूर वगैरह, तो प्राइमरी सेक्टर के वर्कर्स हैं। दूसरी बात आती है कि उसका प्रोडक्शन और ऑटोमोबाइल्स का जो है वो भी आप जो है सेकेंडरी में डाल सकते हो। बट अगर हम सोने का एग्जाम्पल आगे कंटिन्यू करें तो सोने का जो प्योर प्योरीफाई किया जाता है, उसको पॉलिश किया जाता है, उसको और निखारा जाता है, प्योरेस्ट फॉर्म में लाया जाता है, वो आपका किसी और जगह पे होता है, किसी कंपनी में, किसी इंडस्ट्री में होता है। तो उस इंडस्ट्री में जो वो काम कर रहे होते हैं उसको हम बोल सकते हैं कि भैया वो सेकेंडरी सेक्टर के वर्कर्स हैं। थर्ड सेक्टर या टर्शियरी सेक्टर की बात करें, अब वहाँ से इंडस्ट्री से वो सोना बन के तैयार हो गया और अब जाके वहाँ पे वो कहाँ जाता है, शॉप्स पर जाता है। जब शॉप्स पर जा रहा है और वहाँ पे शॉप्स जो है वो शॉपकीपर जो है वो सेल कर रहा है, तो वहाँ पे जो शॉपकीपर है ना वो वर्क कर रहा है टर्शियरी सेक्टर में। आई होप सो ये एग्जाम्पल आपको समझ में आया होगा, सोने की खदान से लेकर सोने को बेचने तक का। यही चीज़ में आपको जो है प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर कंफर्म हो जाएंगे। कुछ एग्जाम्पल्स मैंने दे रखे हैं तो ये आप एग्जाम्पल्स ज़रूर ध्यान रखिएगा, पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर की बात करें तो ये किस सेक्टर से बिलोंग करेगा, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में आपको छापना है। नेक्स्ट हम देखें बकिंघम कैनाल भैया पूछ रहा है ये कहाँ पर है, बकिंघम कैनाल ये कहाँ से कहाँ तक की है, तो सही आंसर आपका बनेगा विजयवाड़ा से विल्लुपुरम तक ये बकिंघम कैनाल पड़ती है आपकी। National income of a country is क्या होता है, sum of total factor income. National income अगर हमको निकालनी है कंट्री की तो sum of total factor income कर देंगे तो उससे हमारी नेशनल इनकम ऑफ कंट्री आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं, हिंदू ग्रोथ रेट किससे रिलेटेड है ये, तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन हैं पॉपुलेशन, जीडीपी, जीएनपी या फिर मनी। सही आंसर की अगर हम बात करें तो आपका option B GDP correct answer बन जाएगा। याद रखिएगा मैक्सिमम लोग यहाँ पे पॉपुलेशन मार के आएंगे, but actual the but actually the correct answer is GDP is related to your Hindu growth rate. Moving on, next question आपकी स्क्रीन पर है, largest coal reserves in India की बात करें तो भाई कौन सा है लार्जेस्ट कोल रिजर्व, तो ध्यान रखना है आपको लार्जेस्ट कोल रिजर्व आपका कहाँ है, झारखंड में है। कहाँ पे, झारखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, where is the forest reserve institute of India located. Easy question है, आप सभी को पता होगा, I know very well, नहीं पता है तो ध्यान रखिएगा, देहरादून करेक्ट आंसर यहाँ पे बनने वाला है। आगे बढ़ते हैं, Sundarbans of eastern India is an example of, किस फॉरेस्ट के एग्जाम्पल है ये सुंदरबन ईस्टर्न इंडिया वाला? तो अगर हम देखें ये आपका मैंग्रोव फॉरेस्ट का एग्जाम्पल है सुंदरबंस ऑफ ईस्टर्न इंडिया। आगे बढ़ते हैं, largest river of peninsular India is, ध्यान रखिएगा largest river of peninsular India अगर पूछेगा भाई वर्ड्स भी ध्यान रखने, गोदावरी ऑप्शन में है आपका तो यही आंसर बनेगा, ठीक है। पेनिनसुलर इंडिया का पूछेगा तो गोदावरी आपका करेक्ट आंसर बनेगा। कीवर्ड्स जो हैं भाई क्वेश्चन के ध्यान रखिएगा, मैं बार बार कह रहा हूँ। तुंगभद्रा डैम कहाँ पे है? तो तुंगभद्रा डैम आपका है कर्नाटका में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है इडुक्की डैम कहाँ पर है? और ये सारे के सारे डैम Most Important और बार बार पूछे जाने वाले हैं, तो तभी मैं आपको ये सब करवा रहा हूँ भाई। कुछ भी कंटेंट जो मैंने दिया है ना रिलेवेंट कंटेंट है, और आपने पहले ही देखा है कि भाई सब चेप रहे हैं अब हमारी क्लासेस से, हमारे हमारे जो भी कंटेंट हमने दिया है आप लोगों को, है ना। बट आप सभी को पता ही है कि एक्चुअल कंटेंट और एक्चुअल टॉपिक आपको कहाँ से मिले, एक्चुअल आपका जो कॉन्सेप्ट और ट्रिक्स मिली हैं आपको वो कहाँ से मिली हैं, तो बताने की ज़रूरत नहीं है। कंटेंट तो कोई भी चेप सकता है, बट एक्चुअल चीज़ है कि कब तक चेपोगे, है ना। कोई बात नहीं। इडुक्की डैम की बात करते हैं हम, तो यहाँ पे option A Kerala correct answer आपका बनने वाला है। नेक्स्ट अगर हम बात करें नागार्जुन सागर डैम की बात करते हैं, तो नागार्जुन सागर डैम कहाँ पड़ता है ये? तो ये आपका पड़ता है ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें first national forest policy issued by the government of India. तो अगर हम फॉरेस्ट पॉलिसी की बात करें, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कब इशू की थी फर्स्ट वाली, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन 1952 ए वाला करेक्ट आंसर बनने वाला है। गंगा रिवर की आपसे लेंथ पूछ रहा है, मैं करवा चुका हूँ ये क्वेश्चंस भी, तो ध्यान रखिएगा 25 25, 2525 kilometre is is the length of river Ganga. Okay, आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन है यहाँ पे correct answer. Longest irrigation canal in India कौन सी है? तो आपकी इंदिरा गांधी कैनाल है, ठीक है। कहाँ पर पड़ती है ये इंदिरा गांधी कैनाल? भैया होमवर्क है आप लोगों के लिए, कमेंट बॉक्स में छापना है। Singhbhum is famous for, Singhbhum किस चीज़ के लिए फेमस है बताना है आपको। आयरन, कोल, कॉपर, ब्रॉन्ज। तो ध्यान रखिएगा Singhbhum is famous for iron. Okay, आगे बढ़ते हैं। State that is known for sandalwood, sandalwood के लिए, चंदन के लिए कौन सा स्टेट जाना जाता है जहाँ पे चंदन का प्रोडक्शन बहुत हाई क्वांटिटी में होता है? तो याद रखिएगा Karnataka is your correct answer, है ना। आगे बढ़ते हैं, रेल व्हील फैक्ट्री आपकी कहाँ पर है? रेल व्हील फैक्ट्री कहाँ पर है ये बताना है। अगर सेशन पसंद आ रहा है, क्वेश्चंस पसंद आ रहे हैं तो भाई लाइक जरूर ठोक देना और अपने सभी फ्रेंड्स को सब्सक्राइब करने को भी ज़रूर बोल देना, बता देना कि भाई यहाँ पे कैसा कंटेंट हम पढ़ाते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए येलाहंका आपका करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। Gold mines in India are located mainly at, gold mines की बात करें तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाई जाती है? इंडिया में। ध्यान रखना है आपको, this is your Kolar, okay, Kolar में पाई जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, नेशनल रिवर ऑफ इंडिया की बात करें किसे बोला जाता है? तो रिवर गंगा जी को, जिसकी लेंथ है, जिनकी लेंथ है 25 25 kilometre. National river of India Ganga ji को बोला जाता है और जिनकी लेंथ है 25 25 किलोमीटर, 2525 किलोमीटर। 1973 का जो चिपको मूवमेंट था भाई, किससे रिलेटेड था? इजी क्वेश्चन है, अगर आपने एक बार भी पढ़ा है तो बता दोगे कि सर फॉरेस्ट से रिलेटेड था। हम यहाँ पे क्या कर रहे थे, फॉरेस्ट को जो पेड़ थे उनको बचा रहे थे। बहुगुणा लाल जोशी चिपको मूवमेंट से संबंधित है, याद रखिएगा। 1973 फॉरेस्ट से रिलेटेड है, प्लांट से, ट्रीज से रिलेटेड है। कोरबा फील्ड आपकी कहाँ पड़ती है? ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर हैं, बताइए। छत्तीसगढ़, बिहार, उत्तराखंड या फिर सॉरी झारखंड या फिर ऑल। कोरबा फील्ड की हम बात करें तो ये आपकी पड़ती है ऑप्शन ए छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट यहाँ पे हम क्वेश्चन है आपके सामने, who had estimated national income for the first time? सबसे पहले नेशनल इनकम जो किसने बताया था, है ना? तो ये आपके हैं नौरोजी ने, दादा भाई नौरोजी ने। First train, first train steamed off in India, तो फर्स्ट ट्रेन जो आपकी स्टीम से चली थी वो इंडिया में, वो कब चली थी? तो 1800 आपका जो करेक्ट आंसर बनेगा फिफ्टी थर्ड, फिफ्टी थ्री, है ना, 1853। सो कैसी लगी आपको क्लास? क्वेश्चंस में मज़ा आया या नहीं मज़ा आया? कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए, आपके पढ़े हुए थे या नहीं थे? कमेंट बॉक्स में सब चीज़ें ज़रूर बताना। कुछ होमवर्क मैंने दिया है उसको आपको छापना है कमेंट बॉक्स में, याद रखिएगा। मेहनत करोगे तभी सीट मिलेगी, तभी सफलता मिलेगी, अदरवाइज़ आप नहीं करोगे तो कोई दूसरा करेगा और जो करेगा वही बाजी मारेगा और एक ना एक करेगा ज़रूर, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए क्लास को एंड करते हैं यहीं पे। बाकी अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और बने रहिए। E-book आपके सामने दिख रही है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप चीज़ों को देख सकते हो। फैमिली में नहीं तो फैमिली को आप सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको लगता है कि वाकई में यहाँ पे कंटेंट मिलता है और हम आपके लिए काम करते हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा सकते हो और सभी फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हो अगर आपको लगता है कि हम डिज़र्व करते हैं तो। ठीक है, बाकी आपकी मर्ज़ी, जैसा आपको सही लगे हमें मंजूर है, लेकिन हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं और हर एक चीज़ आपको पढ़ा रहे हैं, रिवीजन भी करवा रहे हैं भाई, जिससे आपको चीज़ें रट जाएं और आपका पेपर अच्छा होकर ही रहे। पूरी पूरी कोशिश है और पूरा जान लगाकर आपको करा रहे हैं। अपना ख्याल रखिए और बने रहिए, पढ़ते रहिए अच्छे से। शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करने को भी ज़रूर बोल दीजिएगा। वही बात है, मैंने बोला कि अगर आपको लगता है कि हम वो चीज़ डिज़र्व करते हैं तब। जय हिंद, जय भारत।